Welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ sujike laddookirecipe। अब बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनती है, आप देख सकते हो ये बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी बनी थी। तो इसको बनाने का एक बहुत ही अलग तरीका है और इजी तरीका है। आप इसको घर पर ट्राई कर सकते हो जब भी आपका कुछ मीठा खाने का मन हो। तो बहुत ही जल्दी भी बनकर तैयार हो जाती हैं और एकदम बहुत ही अच्छे से बनकर तैयार हो जाती हैं। तो आइए चलते हैं। तो इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर इंग्रेडिएंट्स लिए हैं। मैंने लिए हैं एक कटोरी सूजी, सॉरी ये दो कप के करीब सूजी है। तो जितनी ही आप सूजी लोगे उतनी ही आपको आ, शुगर भी लेनी है। और सूजी और शुगर का ये मेजरमेंट है कि जितनी आप शुगर लोगे उतनी ही आपको सूजी भी लेनी है। और यहाँ पर मैंने लिया है घी। घी लेना है आपका, जितनी आप सॉरी सूजी लोगे उसके आधा आपको घी लेना है। और यहाँ पर मैंने लिया है क्रश्ड कोकोनट पाउडर। और यहाँ पर मैंने लिए हैं सब कुछ ड्राई फ्रूट्स, इसको मैंने थोड़ा सा कट करके रख दिया था। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ड्राई फ्रूट ले सकते हो या इसमें से कोई स्किप कर सकते हो, जो आपके पास अवेलेबल हैं आप वो वो ले सकते हो। तो चलिए चलते हैं इसको बनाने की ओर। तो यहाँ पर मैंने एक पैन लगा दिया है और कुक गैस ऑन कर दी है। तो ये गर्म हो गया है और इसमें अब हम ऐड करेंगे घी। घी आपको बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, आपको बस इतना घी डालना है कि हमारी सूजी उसमें अच्छे से फ्राई हो जाए। बहुत कम भी नहीं डालना है आपको, मीडियम साइज़ में, जैसे मैंने आपको मेजरमेंट करके बताया कि हाफ़ कटोरी मैंने घी लिया था, वो मैंने इसमें डाल दिया है। और जो दो कप मैंने ली थी सूजी, वो भी मैं इसमें डाल रही हूँ। अब घी में मैं सूजी को अच्छे से भूनूँगी। हमें बहुत ज़्यादा सूजी नहीं भुननी है और सूजी आपके पास जैसे भी अवेलेबल है, मोटी है चाहे बारीक है, जैसे भी अवेलेबल है, आप दोनों तरह की सूजी ले सकते हो। इसको मैं घी में अब अच्छे से फ्राई कर रही हूँ। आपको बहुत ही ज़्यादा घी को फ्राई नहीं, सॉरी सूजी को फ्राई घी में बहुत ज़्यादा नहीं करना है, बस थोड़ा सा आपने इसको फ्राई करना है। ये आप देख सकते हो इसका थोड़ा सा कलर भी चेंज हो गया है। आप इसको कंटिन्यूअसली हिलाते रहना है ताकि हमारी सूजी जल ना जाए। आप देख सकते हो इसका थोड़ा सा हल्का सा कलर भी चेंज हो गया है। इसका हमने ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है, बस थोड़ा सा ही इसका हमने कलर चेंज करना है। तो हमारी सूजी भी अब भुन चुकी है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ शुगर। और एक चीज़ के लिए मैं माफ़ी चाहूँगी, इसमें मैं एक इंग्रेडिएंट जो मैंने डाला था वो मैंने स्किप कर लिया है, वो मैं यहाँ पर शूट नहीं कर पाई हूँ, वो है कोकोनट पाउडर। सूजी डालने के बाद तीन चार मिनट के बाद मैंने कोकोनट पाउडर भी डाल दिया था, जब थोड़ी सी हमारी सूजी भुन जाए, और कोकोनट पाउडर को भी हमने अच्छे से मिला दिया था और हमने डाल दी है शुगर। तो चीनी को भी हमने अच्छे से मिला दिया है, चीनी को भी अच्छे से मिला देना है।
और अब हम अब हम इसमें डालेंगे दूध। आप चाहो तो आप मलाई भी ले सकते हो और मैंने यहाँ पर एक कप शुगर डाला है, सॉरी मिल्क का डाला है, यानी कि हाफ़ कटोरी, एक कप मतलब हाफ़ कटोरी। ये कटोरी मेरी बड़े साइज़ की है तो यहाँ पर मैंने सिर्फ एक कप मिल्क लिया है। तो इसको मैं अब अच्छे से इसमें मिक्स कर रही हूँ और हमारा दूध अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाएगा सूजी में। जब ये अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाए तो मतलब हमारा, और गैस हमें इस पॉइंट पे बंद कर देना है। और यहाँ पर देखिए एकदम ड्राई हो गई है हमारी सूजी, एकदम परफेक्ट है। और यहाँ पर इसको निकाल दिया मैंने ठंडा होने के लिए। और उसी पैन में मैंने यहाँ पर एक स्पून लिया है घी। और घी डालने के बाद इसमें मैंने जो ड्राई फ्रूट कट करके रखे थे वो मैं इसमें हल्के से फ्राई कर लूँगी। तो इस तरह से हमने सारे ड्राई फ्रूट फ्राई कर लिए हैं। और आप जैसे मैंने पहले भी कहा है, आप इसमें से कोई स्किप कर सकते हो अगर आपको कोई फ्रूट ड्राई फ्रूट पसंद नहीं है, और आप अपनी मर्ज़ी का कोई ड्राई फ्रूट ले सकते हो। ड्राई फ्रूट का इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो देखिए ये भी अब अच्छे से फ्राई हो गए हैं। आप देख सकते हो इसका कलर टेक्सचर थोड़ा सा चेंज हो गया है। और और इसको हम सूजी में ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। ड्राई फ्रूट को सूजी में हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। आप देख सकते हो ये अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। और उसके बाद हम लड्डू बनाना शुरू कर देंगे। इसको मैं लड्डू बनाने से पहले थोड़ा हाथ से इस तरह से इसको मैं क्रश कर रही हूँ, आप देख सकते हो। और ये ठंडी भी हो गई है। इससे पहले मैंने इसको ठंडा करने के लिए एक घंटे के लिए छोड़ दिया था और अब ये थोड़ी ठंडी हो गई है। बहुत ज़्यादा ठंडी नहीं होने देनी है और इतनी ठंडी होने देनी है कि इसके लड्डू अच्छे से बन जाए। और अब हम इसके लड्डू बनाएंगे। अब आप इसको जैसा आपको पसंद है, छोटे आकार के, बड़े आकार के या मीडियम साइज़ के, आप इसके लड्डू बनाकर तैयार कर सकते हो। यहाँ पर मैंने मीडियम साइज़ के लड्डू बनाकर तैयार किए हैं। आप देख सकते हो देखने में कितने अच्छे लग रहे हैं ये। बस आपको इसको अच्छे से बनाना आना चाहिए। और एक दो लड्डू में और आपको यहाँ पर बना के दिखाऊंगी। और आपको एक सूजी लेनी है, एक मुट्ठी में, जितनी आपकी मुट्ठी में आ जाए, इससे आपको सेम साइज़ के सभी लड्डू बनकर तैयार हो जाएंगे। और जितना मुट्ठी में आपकी सूजी आ जाए उतनी सूजी लेनी है। और दोनों आ, दोनों हाथों की हेल्प से अच्छे से फिंगर से दबा दबा के, आप देख सकते हो जैसे मैं दबा रही हूँ, इस तरह से दबा दबा के आपको लड्डू तैयार करने हैं। ये बहुत ही ज़्यादा आसान होता है। कभी भी आपका मन करे कुछ मीठा खाने का तो इस तरह से आप बना सकते हो और बहुत ही ज़्यादा आपको पसंद आएगा। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर सभी लड्डू बनाकर तैयार कर दिए थे, आप देख सकते हो। तो इस तरह से ही सारे लड्डू आपको बनाकर तैयार करने हैं।
और इसको अब टाइम है गार्निशिंग का। इसको मैं गार्निश करूँगी कोकोनट पाउडर की हेल्प से। आप स्किप कर सकते हो, आप इसको एज it is छोड़ सकते हो जैसे ये है, वैसे भी बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। अगर आपको कोकोनट का टेस्ट पसंद है तो आप इसको कोकोनट पाउडर में डिप करके इसको थोड़ा थोड़ा घुमाना है ताकि कोकोनट पाउडर इसमें चिपक जाए। उस तरह से आपको इसको गार्निश करना है। इसका बहुत ही अच्छा, देखने में भी अच्छे लगेंगे, खाने में तो कोकोनट पाउडर का अच्छा टेस्ट आएगा ही। तो इस तरह से सारे लड्डुओं को मैंने इसमें गार्निश कर दिया था कोकोनट पाउडर से, आप देख सकते हो। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। और एक रिक्वेस्ट और है कि प्लीज़ मेरी वीडियो को पूरा देखना। चलो मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए।